मनुष्य को आज की तारीख में सारे मार्ग याद रहते हैं, सिर्फ जीवन का मार्ग याद नहीं रहता। हम लोग निरंतर की आपाधापी में, रोज की भागदौड़ में, इधर उधर के क्रम में उस दिशा को भूल जाते हैं जिस दिशा को, जिस लक्ष्य को, जिस उद्देश्य को लेकर हम लोग इस धरती पर पैदा हुए हैं। एक ऋषि की कथा मुझे याद आती है कि ऋषि अपने शिष्य के साथ जा रहे थे, तो उनने देखा शिष्य ने कि एक हाथी जो है बड़ा लंबा चौड़ा, छोटे से तने से उसके महावत ने उसको बांध दिया है, रस्सी से बांध दिया है। तो शिष्य के मन में जिज्ञासा हुई, उसने महावत से पूछा कि भैया ये हाथी तो काफ़ी विशाल है, मजबूत है, कभी भी तोड़ा करके भाग सकता है, इस रस्सी को भागता क्यों नहीं? उन्होंने कहा ऐसा है भैया, ये हाथी को हमने छोटे से पाला है, जब छोटा था तो इतनी रस्सी और इतना बड़ा तना इसके लिए काफ़ी पड़ता था, और इसने शुरू में भागने का बहुत प्रयत्न किया, जब भाग नहीं पाया तो अब इसके मन में आदत पड़ गई है कि मैं भाग नहीं सकता। तो ये तो बड़ा हो गया है, पर मन वहीं का वहीं पर स्थिर है, ये इसके दिमाग से हटता नहीं है कि मैं यहाँ से भाग नहीं सकता, और इसके पास भागने का मार्ग होते हुए भी भाग नहीं पाता। वैसे ही दोस्तों, हम लोग जीवन के संस्कारों में, इधर उधर के कर्मों में इतना उलझ करके रह जाते हैं कि जब जीवन से मुक्ति का मार्ग सामने भी खड़ा होता है तो दिखाई नहीं पड़ता, आदमी उन्हीं आदतों का शिकार होकर के रह जाता है। और उन आदतों से निकलने के लिए, हमारे जीवन को सन्मार्ग के पथ पर ले जाने के लिए, हमारे जीवन को सद्बुद्धि की, सद्भाव की दिशा में ले जाने के लिए जो मंत्र है वो माँ गायत्री का मंत्र है। आज की तारीख में गाड़ियों के अंदर जीपीएस लगे हुए आते हैं, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। आप कहीं पर भी हो वो आपको रास्ता बता देंगे कि किधर जाने की आवश्यकता है। माँ गायत्री का मंत्र हमारे जीवन का जीपीएस है। कभी भी हम लोग भटक जाएं, जन्म जन्मांतरों में चले जाएं, कुकर्मों में चले जाएं, तो हमारे जीवन को सही दिशा दिखाने के लिए जो जीपीएस काम करता है कि आप कहीं पर भी हो बेटा, आप इस रास्ते को फॉलो करके हमारे पास आ जाओ, वो माँ गायत्री का मंत्र।